हाँ जी, तो कैसे मेरे प्यार, आशा करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मेरे पास तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले class 10th biology chapter 1, जिसका नाम है जैव प्रक्रम का अति लघु उत्तर। संपूर्ण 1 से 35 तक पढ़ेंगे, 100% मेरे पास तो आपको आंसर यहाँ पे सही मिलेगा। पूरा निचोड़ कुछ वीडियो में कौन सा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा भाई साहब, कौन सा नहीं आएगा, सब बता देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है जैव प्रक्रम किसे कहते हैं। चैप्टर का नाम भी मेरे पास तो जैव प्रक्रम ही। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं जैव प्रक्रम किसे कहते हैं। वे सभी क्रियाएं जिसके द्वारा जीव अपने जीवन की सारी क्रियाएं को संपादित करती है। एक गाना सुने थे ना, सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक तुम्हें याद करे, लेकिन यहाँ पे हम लोग बायोलॉजी पढ़ना है। <laughs> तो समझिए दोस्तों सिंपल में कि जीव वे सभी क्रियाएं जिसके द्वारा जीव अपने जीवन की सारी क्रियाएं को संपादित करती है, सुबह से लेकर दोस्तों शाम तक या रात तक या सुबह तक, जितने भी अपनी जिंदगी के भाई साहब कोई भी अगर काम करता है, कोई भी जीवन के दोस्तों क्रिया करता है, तो उसी को हम लोग जैव प्रक्रम कहते हैं। जीव के बारे में बोल रहे हैं, आपके बारे में नहीं, चिंता न कीजिएगा। तो सिंपल में समझ गए होंगे कि वे सभी क्रियाएं जिसके द्वारा जीव अपने जीवन की सारी क्रियाएं को संपादित करती है या अनुरक्षण करती है, दोनों एक ही होता है। चलिए तो आप नोट कर लीजिएगा प्रश्न तो फर्स्ट का आंसर। सेकेंड नंबर देखिए, बहुकोशिकीय जीवों में ऑक्सीजन की आवश्यकता विसरण द्वारा क्यों नहीं पूरी हो पाती है। देखिए दोस्तों, बहुकोशिकीय में आपको ऑक्सीजन की आवश्यकता विसरण द्वारा पूरा नहीं होती है, वही पूछा जा रहा है क्यों नहीं होती है, तो ध्यान दीजिएगा। बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएं सीधे ही पर्यावरण के संपर्क में नहीं होती है, यही आपको याद रखना है, ठीक है। सीधे पर्यावरण दोस्तों संपर्क में नहीं होती है, जिसके कारण यानी अतः विसरण की क्रिया से ऑक्सीजन का पूर्ति नहीं होता है। क्वेश्चन आपको आएगा दोस्तों कि विसरण की क्रिया से ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं होती है किस में, तो बहुकोशिकीय जीवों में। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन है, जीवों में पोषण की प्रमुख दो विधियां कौन कौन सी है। तो देखिए दोस्तों, पोषण की दो विधि है, एक स्वपोषण एक परपोषण, ठीक है। स्वपोषण दोस्तों किसके किसे कहते हैं, जो खाना खुद से बना ले, ठीक ना। परपोषण दोस्तों ये तीन प्रकार का होता है, जबकि स्वपोषण के कोई भी प्रकार नहीं है। आगे हम लोग जानेंगे। फोर नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हरे पौधे में किस प्रकार के पोषण पाई जाती है। तो अभी हम बताएं, देखिए फोर का आंसर क्या लिखिएगा, स्वपोषण। मेरे प्यार तो हरे पौधा, पौधा के खाना आप बना के देते हैं जी? <laughs> नहीं सर, वो अपने बना लेता है। तो अभी ना बताएं स्वपोषण किसे कहता है, बताइए। स्वपोषण प्यार तो उसे कहेंगे जो खाना अपना स्वयं बनाता हो, किसी दूसरे पर निर्भर नहीं रहता है। देखिए प्यार तो इससे पिछले एक बार में मैं वीडियो बनाए थे, उसमें बहुत अच्छा आप लोग 2 लाख मेरे प्यार तो एकदम व्यू दिए हैं, लेकिन उसमें क्वालिटी क्या है ना, थोड़ा गंदा था, तो इसे प्यार तो पूरा तो हम देख रहे हैं फेयर लवली लगा के चिकना कर दिए हैं। और उसमें एक दो क्वेश्चन प्यार तो मिस्टेक हो गया था, इसमें आपको एक क्वेश्चन भी इधर उधर नहीं मिलने वाला है, समझ जाइए। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, जंतुओं में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है। देखिए जंतुओं में प्यार तो यानी जीव, तो जीव तो खाना बनाएगा भाई साहब, तो वो परपोषण क्या होगा, वो दूसरे पर निर्भर कर रहता है, ठीक है। जितने भी जीव है ना एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, तो वो हो गया परपोषण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन प्रकार के परपोषण विधिया के नाम लिखिए। देखिए हम बताए थे कि परपोषण के कितने विधि होते हैं, तीन, वही तीनों विधि का नाम लिखना है। सिंपल सोचे प्रश्न। पहला लिखिएगा मृतजीवी पोषण, और क्या होता है तो हम लोग जब बनाएंगे प्रश्न तो लघु उत्तरीय तो आपको हम संपूर्ण बताएंगे। परजीवी पोषण क्या होता है, प्राणीसम, तो ये तीनों आपको लिख लेना है, ठीक है प्रश्न। तो चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपूर्ण प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया का रासायनिक समीकरण दे। तो ये समीकरण है जी, यहाँ पे प्रश्न तो सी ओ टू क्या है जी, कार्बन डाइऑक्साइड, और ये जल, क्लोरोफिल और सूर्य प्रकाश, इसे बोलते हैं उत्प्रेरक, यानी इसके उपस्थिति में ध्यान दीजिएगा ये रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेता है, ठीक है। देखिए दोस्तों, और सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स का निर्माण करता है, ये किसका सूत्र है जी, ग्लूकोज का। फिर उन पर तो ऑक्सीजन और जल। बोलिए सर जी ये छः क्या है, ये बारह क्या है, तो ये संतुलित समीकरण है। आप लोग पढ़े होंगे केमिस्ट्री चैप्टर वन में मेरे पास तो रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण। तो समीकरण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, एक संतुलित एक असंतुलित। देखिए कैसे संतुलित है, कार्बन छः है तो यहाँ पे पास तो छः है, इसी प्रकार आप मिला लीजिएगा, ठीक ना। तो ये आप नोट कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में उत्पाद के रूप में क्या बनता है। तो अभी तो बताया था प्रश्न, तो उत्पाद के रूप में क्या क्या बनता है, देखिए तो वो लिख लेना ऑक्सीजन और जल, ऑक्सीजन और जल। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हरित लवक में या क्लोरोप्लास्ट में क्यों होती है। ये क्वेश्चन प्रश्न तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक ना। देखिए इसको कैसे लिखना है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट में ही क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है प्रश्न, तो आपको एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में बार बार पूछा जाता है क्या कि क्लोरोप्लास्ट में क्या पाया जाता है, तो क्लोरोफिल। और याद रखिएगा जहां भी क्लोरोफिल पाया जाएगा प्रश्न तो उसी के कारण पत्तियों का रंग क्या होता है, हरा होता है, और उसी में प्रकाश संश्लेषण होगा। तो लिख लीजिएगा यहाँ से लेके आपको यहाँ तक। चलिए प्रश्न तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, प्रकाश संश्लेषण के लिए किन किन पदार्थों की आवश्यकता है। मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये घुमक्कड़ प्रकृति का क्वेश्चन है, कम से कम बिहार बोर्ड द्वारा प्रश्न तो तीन से चार बार पूछ लिया गया है। तो देखिए फर्स्ट क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और सूर्य प्रकाश, आपको रहेगा वहां पे इनमें सभी, तो आप क्या लगाइएगा, इनमें सभी, ठीक है। कोई दिक्कत भाई साहब नहीं सर जी। मेरे प्यार तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि प्यार देखिए जो नेक्स्ट वीडियो था ना उसमें दो लाख व्यू गया है, लेकिन सब्सक्राइब कितना है हमारे चैनल पे, हे भगवान <laughs> आधा भी कर देते ना तो बहुत था। तो मेरे प्यार तो कम से कम आप लोग ईमानदार बनिए, ठीक है जी, और फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, पैसा नहीं लगता सब्सक्राइब करने भाई साहब। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए पौधे कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से प्राप्त करते हैं? देखिए ये तो आप जानते हैं कि पौधा में पास तो क्या करता है जी, पेड़ पौधा सर जी ऑक्सीजन देता है और कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, तो ये कहाँ से लेता है? तो देखिए मेरे पास तो प्रकाश संश्लेषण में पौधे को कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में पत्तियों के भीतर कोशिकाओं के विसरण द्वारा पहुंचते हैं। पूछेगा किसके द्वारा पहुंचता है, तो विसरण द्वारा। और एक लाइन में आंसर लिखना चाहते हैं शॉर्ट में, तो डायरेक्ट इसका आंसर वायुमंडल हो जाएगा। वायुमंडल के द्वारा प्रकाश तो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ले लेता है, और ये किसके कारण, विसरण के कारण। चलिए भाई साहब नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर, कवक एवं जीवाणु में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया क्यों नहीं हो पाती? तो अभी हम बताएं कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया उसमें होगा भाई साहब जिसमें क्लोरोफिल पाया जाएगा, ठीक ना, जो हरित लवक हो। तो ध्यान दीजिए, क्योंकि ये सूक्ष्म जीव है, सूक्ष्म का मतलब क्या है? छोटा सा, जो घुलित, घुलित का मतलब तो तरल, जैसे पानी देखे ना, चलिए घुलित पदार्थों के रूप में भोजन अवशोषित करते हैं, इसलिए मेरे पास तो इसमें प्रकाश संश्लेषण आ, क्या होगा? नहीं होगा। तो आपको ये लिख लेना भाई साहब, समझ गए। प्रकाश संश्लेषण किसमें होगा? क्लोरोफिल में, हरित लवक में। ध्यान दीजिए तेरह नंबर क्वेश्चन, पोषण के दृष्टिकोण से अमीबा तथा पैरामीशियम किस प्रकार के जंतु है? तो ये मेरे पास तो प्राणी समपोषी है, प्राणी समपोषी है, ठीक ना, लिख लीजिएगा ये प्राणी समपोषी, ऐसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सही से। चलिए भाई साहब चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, मनुष्य का आहार नाल कौन कौन से मुख्य भाग में बटा होता है? तो इसका देखिए प्रश्न तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले लिख लीजिए मुख गुहा, फिर अमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, मलाशय, मलद्वार, ठीक है, इत्यादि। देखिए आगे देखते हैं प्रश्न, तो ग्रसनी में स्थित दो छिद्रों के नाम लिखना है, ठीक है, ग्रसनी में स्थित दो छिद्रों के नाम लिखना है। देखिए प्रश्न तो पंद्रह का आंसर लिख लीजिएगा, निगल द्वार और कंठ द्वार। इसी को आप एक नंबर भी करके लिख सकते हैं और इसको दो नंबर भी करके लिख सकते हैं, ठीक है, निगल द्वार और कंठ द्वार। आगे देखिए प्रश्न तो क्वेश्चन नंबर है सोलह, मनुष्य में पाचन आहार नाल के किस भाग से शुरू होता है? तो देखिए ये होता है मुख गुहा से, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई साहब, वीवीआई किया हुआ, क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए मेरे पास तो इस चैनल से यानी मेरे पास तो आपको UTM study से पढ़ने का बस एक ही फायदा है कि जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं ना, आपको हम अभी बता देते हैं पूरा निचोड़। मेरे प्यार तो आपके जो सर बता रहे हैं वो साइंस में नब्बे पार किए हैं, तो आपका भी सपना है कि सर जी हम साढ़े चार सौ पार करेंगे, हम भी साइंस में नब्बे पार करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िए मेरे प्यार तो प्रतिदिन लाइव क्लास चलता है, लाइव क्लास कीजिए, आप पीडीएफ लीजिए, नोट्स लीजिए, ठीक है। UTM study अगर आप लोग ऐप Download करते हैं तो सारा class 10 का प्यार तो जितना भी इसका पूरा निचोड़, ठीक है, chapter 1 chapter 2 सभी का नोट्स आपको लिखा हुआ मिलेगा मेरे प्यारे साथियों, ठीक है, फ्री में। और नहीं तो प्यार तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप कीजिए। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, मनुष्य के आहार नाल के किस भाग में पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है? तो ये मेरे प्यारे दोस्तों छोटी आंत में, ठीक है, आप पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होगा? छोटी आंत में, ध्यान दीजिएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, क्लोरोफिल वर्णक कहाँ पाई जाती है? तो ये मेरे पास तो क्लोरोप्लास्ट में, क्लोरोप्लास्ट में क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल। अठारह का आंसर क्या होगा? क्लोरोप्लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम द्वारा पौधे क्या निर्माण करते हैं? तो देखिए पास तो प्रकाश संश्लेषण जब होता है तो क्या निर्माण करते थे? ग्लूकोज, फिर क्या होता था? जल, फिर मेरे पास तो ऑक्सीजन। ध्यान देंगे क्वेश्चन नंबर बीस, मृत जीवी को क्या कहा जाता है? तो मृत जीवी को प्यार तो अपघटक भी कहते हैं। अब मृत जीवी किसे कहते हैं भाई साहब? जो सड़े गले, ठीक है, पेड़ पौधा से अपना भोजन प्राप्त करता है, और इसी को प्यार तो अपघटक बोलते हैं, ठीक ना। चलिए भाई साहब इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, जिस जीव के शरीर में परजीवी अपना भोजन प्राप्त करते हैं वे क्या कहलाते हैं? जिस जीव के शरीर से परजीवी अपना भोजन प्राप्त करते हैं वे जीव क्या कहलाते हैं? तो वे प्राप्त तो पोषी कहलाते हैं, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा पोषी। चलिए भाई साहब देखिए पास तो आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छा बात है <laughs> लेकिन मेरे पास तो तुम उम्दा तैयारी कीजिए, टॉपर बनिए भाई साहब, ठीक ना, क्योंकि चैनल का मेरा नाम क्या है, Unique Topper Mind, उसी का शॉर्ट है UTM study. तो मेरे पास तो हमारे साथ जुड़ जाइए सब्सक्राइब करके और प्रतिदिन लाइव क्लास कीजिए भाई साहब, क्योंकि जब मेरे पास तो मैथ, अगर मैं आपको डर लग रहा है मैथ पढ़िए, साइंस पढ़िए, एकदम उम्दा तैयारी कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मेरे पास तो गोबर छत्ता किस प्रकार का पोषण है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार आया है, मृतजीवी पोषण, ठीक है। बोलिए सर जी आप तो बार बार, मेरे पास तो इस बार जितना भी गेसिंग, अगर एकमात्र संस्था है सबसे ज़्यादा अगर 2024 में गेसिंग क्वेश्चन लड़ा है तो एक ही चैनल है, वो UTM study है। आप अपने भाई से पूछ सकते हैं जो पहले एग्जाम दिए होंगे। पत्तियों का कौन सा अंग कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु का प्रवेश द्वार है? ठीक है, तेईस का, तो ये पास तो पत्तियों में मौजूद रंध्र, ठीक ना, रंध्र के द्वारा मेरे पास तो होता है, तो इसका राइट आंसर होगा रंध्र, लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पोषण की दृष्टि से जंतुओं को क्या कहा जाता है? तो जंतु है मेरे पास तो, तो प्राणी सम, ठीक है, प्राणी सम। ध्यान देंगे, अमीबा में भोजन का पाचन कहाँ होता है? तो अमीबा में भोजन का पाचन पास तो रसधानी में होता है। अमीबा कैसा जीव है? एक कोशिकीय जीव है, ठीक है। अमीबा के आकार कैसा होता है? अनिश्चित होता है। चलिए पच्चीस तक हो गया। छब्बीस नंबर, मनुष्य में पाचन के लिए विशेष अंग को क्या कहते हैं? तो विशेष अंग को तो आहार नाल या पाचन तंत्र, ठीक है। तो छब्बीस का आप लोग लिख लीजिएगा, आहार नाल या पाचन तंत्र। सत्ताईस नंबर देखेंगे, मनुष्य के जीव की ऊपरी सतह पर पाए जाने वाली संरचना क्या कहते हैं? भाई साहब इसी से तो आप भोजन का स्वाद लेते हैं कि सर जी अच्छा खाना था, मीठा था, खट्टा था, ठीक है, तो उसे कहते हैं तो स्वाद कलियां, ठीक ना, स्वाद कलियां जीभ की ऊपरी सतह में पाई जाती है, उसे स्वाद कलियां कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्ताईस नंबर हो गया। अट्ठाईस, मुख गुहा से भोजन कहाँ पहुंचता है? <laughs> नेक्स्ट वीडियो में बोल देते थे ना कि मुंह से जब खाते हैं तो मुंह में लेते हैं तो वो बोलते हैं कि <laughs> सर ये ना बोलिए भाई साहब, <laughs> पढ़ने पर पर्पस दीजिए। तो मुख गुहा से भोजन कहाँ पहुंचता है? मुझे बहुत हंसी भरा, ग्रास नली में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, भोजन में मौजूद प्रोटीन को पेप्टॉन में कौन सा एंजाइम परिवर्तित करते हैं? ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो ये मेरे प्यारे साथियों एक छोड़ दिया क्या जी? हाँ उनतीस नंबर। ग्रास नली के दीवार में तरंग की तरह होने वाली सिकुड़ने एवं फैलने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे कर्माकुंचल कहते हैं। देखिए याद कीजिए मेरे पास तो ये वीवीआई क्वेश्चन है, आपको दो नंबर में पूछ देगा कि कर्माकुंचल क्या है। तो लिखिएगा सिंपल, ग्रास नली की दीवार में सिकुड़ने और फैलने की क्रिया, ठीक है, ग्रास नली की दीवार में तो सिकुड़ने और फैलने की क्रिया को ही कर्माकुंचल कहते हैं। और तीस नंबर देखिए, ठीक है, पेप्टॉन का कौन सा एंजाइम परिवर्तित कर देता है? तो मेरे पास तो पेप्सिन, तीस का राइट आंसर होगा पेप्सिन। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकतीस, आहार नाल के सबसे लंबे भाग क्या है? तो छोटी आंत। बोलिए सर जी बड़ी आंत नहीं? नहीं मेरे प्यार तो बड़ी आंत से ये भी लंबा ज्यादा होता है, ठीक है, नाम है सिर्फ छोटी, छोटा नहीं होता है। नेक्स्ट देखेंगे प्यार तो शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भाई साहब, आप जब क्वेश्चन बैंक देखिएगा ना तो सारा ये सब क्वेश्चन पूछा जाएगा। यकृत या इसी को लीवर बोलते हैं, इसका वजन 1.5 केजी होता है। आगे देखिए, पाचन की क्रिया कहाँ पूर्ण होती है? तो पाचन की क्रिया तो छोटी आंत में पूर्ण होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छोटी आंत एवं बड़ी आंत के जोड़ अवस्थित नली को क्या कहते हैं? तो उसको पास तो सीकम कहते हैं। छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच के भाग को पास तो सीकम कहते हैं, ठीक है। देखिए पास तो लास्ट क्वेश्चन है पास तो अभी तक अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे पास तो क्या ही हम आपको बोल सकते हैं भाई साहब, कर दीजिए। <laughs> देखिए आपका एक सब्सक्राइब और एक लाइक और एक प्यारा भरा कमेंट कीजिएगा, बस दिल को सुकून मिलता है। इतना मेहनत किसके लिए करते हैं प्यार तो आप ही के लिए ना। और आपको भी चाहिए कि सर जी लघु उत्तरीय को भी बहुत जल्दी लाइए, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, तभी तो नोटिफिकेशन जाएगा। तो फटाफट मेरे प्यारे बच्चे जितने भी चाहते हैं कि सर जी हम टॉप करें, अच्छा नंबर लाएँ, वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको ही फायदा होगा, घाटा तो होने की सवाल ही नहीं है। अपचा भोजन अस्थायी तौर पर कहाँ संचित रहता है? तो ये प्रश्न तो मलाशय में या रेक्टम में, इसी को बोलते हैं मलाशय या रेक्टम में, ठीक है। अपचा भोजन जो नहीं पचता है, हम लोग बराती उराती में दबा के खा लेते हैं और वो नहीं पचता है तो कहाँ चला जाता है? मलाशय में या रेक्टम में, और उसके बाद धीरे धीरे करके निकलता है। मेरे प्यार तो आप लोग चाहते हैं कि लघु उत्तरीय प्रश्न को सर जी जल्दी लाइए, तो एक कमेंट प्यारा भरा कर दीजिएगा मेरे प्यार तो, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के पास मेरे प्यार तो शेयर कर दीजिए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो प्यार तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।